तो टाटा आईपेल 2024 का 34 वा महा मुकाबला यानि कि मैच नमबर 34 लखनो सुपर जेंट्स वर्सिस चन्नी सुपर किंग्स के बीच खेला जाएगा अब ये महा मुकाबला LSD के होम ग्राउंड यानि कि लखनों के भारत रतना सिरी अटल बिहारी वर्स पाई काने स्टेडियम में खेला जाएगा जो भारते समय नुसार साम को साड़े साथ बज़े से यानि कि 7.30 पिम से ये मैच भी स्टार्ट होने वाला है अब ये मुकाबला काफी सांदार काफी जबरदस्त होगा इस मैदान पर अब तक आईपिल के तिहास में CSK वर्स एलेस्जी की बीच मातर एक मुकाबला खेला गया था लेकिन वो मेच बारिश की वज़े से रध हो गया था नो रिजल्ट रहा था तो CSK वर्स एलेस्जी की बीच अब तक आईपिल के तिहास में कुल तीन ही आईपिल मैचेस खेले गए ये चोथी बरंथ होने जा रही है तो फिछले जो तीन मैचेस इन दोनों टीमों की बीच खेले गए एक मुकाबला चन्ने सूपर किंग्स ने जीता है तो वहीं एक मैच लखनों सूपर जेंट की टिम को हार मिली है अपने होम ग्राउंड पर डेली के खेलाफ है अब जो तीन मुकाबले खेले गए इस मिदान पर पहले बल्ले बाजी करने वाले टिम ने दो मुकाबले जीते हैं तो वहीं चेसिंग टिम को मातर एक ही मैच में जीत मिली है जहां एक तरफ लखनों बेक लगतार जित कर आ रही है एक के क्यार की खिलाफ तो एक मुंबई इंडियन के खिलाफ अब जहां केल सहुल की कप्तानी वाली लखनों सूपर जेंस की टिम ने अब तक कुल 6 मुकाबले खेल लिये इस टीम को तीन मैचों में जीत मिली है तो यहीं 3 मैचों में हार मिली है जबकि दूसरी और चननाई सूपर ईस की टीम है जब तक कुल 6 मुकाबले इस टीम है लेकिन इस टीम को अब तक 4 मेचों में जीत मिली है 2 मैं की बेड़ियोश के बार फिट हो जाएंगे उनकी जगह पर CSK के टिम ने एज़ रेप्लेस्मेंट इंगलेंड के तेज़ के रिबास रिचार्ड ग्लेशन को अपने टीम में सामिल किया है जो कि एक बहुतरिन गेरबास है तो महीं दूसरी तरफ लखनाओ सूपर जेंट की खेमें से बड़ी सब भी अपडेट्स सबसे पहले दी जाती है लिंक डिस्किप्शन और कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया है तो इसे वीडियो में आगे इस मुकाबली की पिच्छी डिपोर्ट्स कंडियतन की बात करेंगे जब कि दौनल टीमों की प्लेइवन कंबनीशन और इस मुकाबली क कौन टीम जितने वाली है लिकन उससे पहले अगर आप भी किरिकेट की दुनिया से पैसे बनाने चाहते हैं अपने महगे महगे सोग पूरिकरने चाहते हैं तो भी फटाफट वीरु भाई के टिलिक्राम चनल को जोईन कर लिचे अब ये बनता मैच से पहले ही बता देते है कि कौन टीम टोस चीटेगी कौन टीम मेच चीटेगी और कौन सा से बढ़िया जाएगा इनकी खास बात यह कि इनके पास 10 साल का एक्स्पिरियेंस है और इनकी प्रेट्शन 99% रेकुरेट चाहती है इस आईपल अगर आप टोस मेच चाहते हैं तो भी फटा-फट इन्हें क कर सकते हैं इनका टेलिग्राम चैनल का लिंक डिस्केप्शन कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया है तो आप इनकी क्लाइंट की तरह प्रॉफिट कमाना शुरो करो इस आईपल इनके साथ जुड़के जो लोग पहले से जुड़े हैं वो काफी प्रॉफिट में है तो देरे मत को साम साथ बजे से लखनों में तो इस मुकाबले की पिछी रिपोर्ट कुछ इस तरह से इकाना किरिकेट स्टेडियम में अब तक आईपल की चाहस में कुल दस आईपल मैचे सखेलेंगे पहले बल्ले बाजी करने वाले टीम को मातरे तीन मैच में जीत मिलिए और एक मैच और नो रिजल्ट दाता इस मैदान का सबसे हाइस्ट स्कोर 189 रन है सबसे लोबेस्ट इसकोर 188 रन है सबसे बड़ा रन चेस 117 रन वुए था और सबसे स्टेकोड़ा है एक सोचß शब्बिस रन है और इस मैदान का एविरेज स्कोर 177 रन है अब ये पीछे के बहतरीन पिनस को काफी मदद मिलती है यहां पर तो इस मैच में चन्नाई सूपर रिकिंग्स की टिम को चाहिए कि ड्राइल मेचल की जगह पर मुहिन अली को इस मैच में खिलाएं तो वह दूसरी तरफ जहां लेखनो सूपर जेंट्स की तरफ से पिछले कुछ मुकाबले से कोईंटम डिकोग बुरी तरह से फलोफ हो रहे हैं तो फिर आखिर लेखनो सूपर जेंट्स की टिम काईल मेरिस को क्यों नहीं खिला रही है टीम में काईल मेरिस भी मुझूद हैं आपको बता दे कि यह इस साल भी टिम के साथ जुड़े हुए हैं लेकिन अब तक एक मैसे में भी नंबर थेन पर धीपाक हुटाओं घे नंबर चारज पर ओंगे ऐस बदो नी जिपके नंबर 5 पांच परूँब मार्किस इस इसकिन मभषे परूँद ही नंबर 20 से निकॉलास पूरन प्रों गर कुनाल पांडिया नंबर 8 पहंग ए नंबर महसन पॉक्य हों नमबर दस परोंगे समार जोसेफ और नमबर ग्यारा परोंगे यास ठाकुर तो यहीं लखनाऊ सूपर जिन्स की प्लेंग इलेवन जहां यह टिम गेड़बाजी किसे में ऐसा इंपेक्ट प्लेयर यूज कर सकती है मैंग की यारों 30 के बास को या फिर एम सिधार तो बात की जाएचे नई सूपर गिंग्स की प्लेंग इलेवन तो सुलामी जोड़ी के तोर पर नमबर एक परोंगे रुतुरुवाज गेकवड कप्तान जबकी नमबर दो परोंगे रचिन रविंद्रा जिनका फॉर्म फिलाल काफी खराब चल सा है शुरुवात काबले में मोहिन अलिया के परफेक्ट खिलाड़ी होंगे विस्पिन गेरबाजे के साथ सांदर हीटिंग बल्लेबाजे करते हैं इस पीछ पर इने काफी मदद भी मिलने वाली है नमबर छे परोंगे समीर जीजवी तोई नमबर साथ परोंगे महंदर सिंग धोनी विकेट अगर ये टीम पहले गेरबाजी करती है तो मतीशा पत्राना स्टार्टिंग प्लिंग 11 में खेलते हुए दिखाई देंगे अब बात करें इस मुकाबली की मैच विन प्रेडिसन की क्या कि मुकाबला कॉंट टीम जीच सकती है तो इस मैच को लेकर हमारी तो प्रेडिसन यह ही है कि यह मुकाबला चन्नाई सूपर किंग्स की टीम जीच सकती है सीच की टीम फिलाला जबरदस्त फॉर में चल रही है सीच के काफी स्ट्रॉंग और बैलेंस टीम है